हाली में जा रहे हुए उत्राखंड बोर्ड के परिणाम को लेकर मंगलौर की केवल कन्यापाट शाला इंटे कॉलेज के परिसर में पुलिस अधीक्षक ने मेधावी छात्राओं की माताओं को प्रोट साहन राशी दे कर सम्माने किया स्पी देहाद स्वपन किशोर ने दीप प्रज्वलत कर कारक्रम का शुभारम किया स्पी देहाद स्वपन किशोर ने कहा कि छात्र छात्राय देश का भवश्य है जिसे और निखारने की आवशक्ता है उन्होंने कहा कि जीवन में उन्नती के लिए सिक्षा महत्वपून भूम काने भाती है साथ ही उन्होंने सभी छात्राओं के उज्वल भविश्य की काम ला की कारक्रम में 75% अंक लाने वाली उनसर छात्राओं की माताओं को एक-एक हजार रुपए के चेक भी वित्र तो कि मारी संस्ता में आज एक ऐसा कारेकम था जिसमें बच्चे बिना बैक के आने थे क्योंकि सेटर्डे के लास सेटर्डे में मंत के बिना बैक के बच्चे को बिलाते हैं तो आज हमने सोचा कि जिन बच्चियों ने 75% से ऊपर माक्स लिये हैं, बच्चों ने तो किया यह, उनकी तो कमर हमको थप थपानी चाहिए, लेकिन उनके जो पेरेंट्स हैं, उसमें पेरेंट्स में भी उनकी माता हैं, जादा तर हम देखते हैं, फिल्ड में, कि बच्ची पढ़ने में इंट्रेस्टेड होती है लेकिन उनकी माता घर से नहीं जाने को अलाव करती है क्या के वह घर का काम करेगी और बाहर जाएगी तो वह एक किसम से पोस्राहान रासी एक एक हजार उपए उन बच्चों को माताओं को दिये हैं जिनके माक्स अच्छा हैं तो हमें सबस्ते हैं कि माताओं की भी पीट सबसपा देनी बहुत ज़रूरी पाट साला इंटर कॉलेज के प्रबंधग डक्टर रविंद्र कपूर जी प्रधानाचारिया सिख्षक वरिंद और जो भी हमारी चात्राएं हैं उन सब को आज के इस खोबसूरत आयोजन के लिए और पस्तुति के लिए कोटी-कोटी साधुआ प्रबंधक महदय के द्वारा 59 चात्राओं को की माताओं को एक एक हजार रुपए प्रशकार सुरूप उत्साहन सुरूप दिये गए हैं जिनके द्वारा 75% से अधिक मार्क्स प्राप्टि किये गए हैं बारहमी अवम दस्मी कक्षा में साथ ही लगबग साड़े 600 बच्चीयों को सूज और साड़े 600 बच्चीयों को स्कूल बैक्स प्रदान किये गए हैं ये एक बहुत महतुपूर्ण प्रयास है और उनके इस प्रयासों के लिए उनको कोटी-कोटी साधुआद इस वर उन्हें उनके प्रयासों में निरंतर का जम्यावीदे और वो शात्राओं की सुरक्षा और कल्यान के लिए जिस तरह से प्रतिबद्ध हैं जिस तरह से सुरक्षा के उपाई इस विध्याले में किये गए हैं वो अभूत पूर्व हैं बहुत ही बहतरीन माहौल है यहां सिक्षन और पठन-पाठन का बहुत-बहुत बदाई सम्भी प्रतिबद्ध हैं